नमस्कार, SM NEWS में आपका स्वागत है। मेरा नाम है कोमल और आप देख रहे हैं SM NEWS. आज हमारे साथ हैं फौजी जनता पार्टी के अध्यक्ष Ram Maher Malik जी। मलिक जी, आपका हमारे चैनल में स्वागत है।
धन्यवाद कोमल।
सर, मेरा सवाल आपसे है कि जो गवर्नमेंट संस्था है उन पर हो रहे जो घपले हैं उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए कोमल, देश जो है वो देश को चलाने के कई तरीके होते हैं। एक ऊपर जैसे केंद्र सरकार है, उसके नीचे राज्यों में राज्य सरकारें हैं, इसके अलावा संवैधानिक एजेंसियां हैं, संवैधानिक संस्थाएं हैं जो अपनी अपनी जगह पर सब अपना अपना काम करते हैं, जिसमें सीबीआई है, इलेक्शन कमीशन है, मतलब और बहुत सारी हैं, अदालतें हैं, तो ये रिजर्व बैंक हैं, ये सारे इनको अपने अपने काम करने होते हैं और वो अपना अपना इंडिपेंडेंट काम करते हैं। उनको अधिकार दिए गए हैं कि ये निस, बिल्कुल निष्पक्ष तरीके से बिना सरकारी दखलंदाजी के उसके ये काम करते थे। लेकिन ये सरकार जो पिछले पाँच साल पूरे कर गई, इन्होंने तो पूरे धज्जियाँ उड़ा दी कानून की, कुछ नहीं, इन्होंने कोई भी काम सिस्टमेटिकली नहीं चलाया है। सब सारी संवैधानिक संस्थाओं को अपनी मुट्ठी में करके रखा है, उनको उनके तरीके से काम करने के लिए किसी को भी इजाज़त नहीं जा रहा। अब आप वर्तमान में देखिए, अभी जो चुनाव लोकसभा के 2019 के जो संपन्न हुए थे, इसमें चुनाव आयोग का बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है मुझे, चुनाव आयोग पूरी तरह से सरेंडर कर गया सरकारों के सामने। जबकि चुनाव आयोग, आपको ध्यान होगा, हमें बहुत दुख है, माननीय टी एन शेषन का कल ही देहांत हुआ है सतासी साल की उम्र में। इन्होंने एक्चुअली इलेक्शन कमीशन को जगाया था कि इलेक्शन कमीशन के अधिकार क्या हैं, उनकी शक्तियां क्या क्या हैं, इन्होंने जगाया था। वरना अभी देखिए, आज तो इन्होंने ये जो जिस तरीके से आज इलेक्शन कमीशन को चलाया जा रहा है, बहुत शर्म आ रही है मुझे, बहुत दुख हो रहा है ये देख करके कि वो इनके सामने सरेंडर कर दिया। अरे भाई, इलेक्शन तो निष्पक्ष होने चाहिए, उसमें नाजायज़ खर्चा नहीं होना चाहिए, नाजायज़ किसी का गलत तरीके से प्रचार नहीं होना चाहिए। अब इस इस दौरान में तो आपने देखा होगा पूरा गलत तरीके से प्रचार हुआ है, बहुत ही गलत तरीके से हुआ है। उसका इस चुनाव आयोग का कहीं भी कोई रोल ये नज़र नहीं आया है कि इसकी कोई अपनी जिम्मेवारियां हैं और ये अपने अधिकार क्षेत्र में रह करके अपने अपने तरीके से काम करें। दुनिया भर के इन्होंने कोड ऑफ कंडक्ट जो तोड़े हैं प्रधानमंत्री महोदय ने, कोई भी कहीं भी उनके खिलाफ एक्शन लिया, हमने उनकी शिकायतें की हैं लिखित में, कोई एक्शन नहीं हुआ है। हमने इनके खिलाफ धरना भी दिया है, मेमोरेंडम भी दिया है, कोई एक्शन नहीं हुआ। तो ये तो इलेक्शन कमीशन का लगा लीजिए। न्यायालय, न्यायालय यानी जब आदमी हर तरफ से हारता है तो उसकी उम्मीद न्यायालय पर टिकी होती है, क्योंकि न्यायालय से उसको न्याय मिलेगा। और न्यायालय को भी ये दखलंदाजी कर रहे हैं किसी न किसी कोई ना कोई नाजायज़ दबाव डाल करके, जो कि ये बहुत दुखद है। न्यायालय तो बिल्कुल टोटली फ्री होना चाहिए, एकदम उसके ऊपर कोई दबाव नहीं होना चाहिए। लेकिन ये लोग न्यायालय को भी जहाँ से पूरे देश की उम्मीदें जुड़ी हैं, उसको भी ये अपने तरीके से चलाने की कोशिश कर रहे हैं। हमने देखे हैं बीच में कई फैसलों के ऊपर इनका असर कहीं ना कहीं डलता हुआ नज़र आता है, जो कि बहुत दुखद है। रिजर्व बैंक आप देख लीजिए, इससे पहले भी पिछली सरकारों के दौरान में देश के ऊपर आर्थिक संकट आया था, लेकिन उन्होंने रिजर्व बैंक के रिजर्व पैसे को यूज़ नहीं किया है। वो हमारा उस वक्त के लिए होता है जब बिल्कुल एक्सट्रीम सर्कमस्टांसेस आ जाएं, जब और कोई रास्ता नहीं है। इन्होंने उस पैसे को भी यूज़ कर लिया। क्यों यूज़ किया? तो या आपको ध्यान होगा, दो रिजर्व बैंक के गवर्नर रिजाइन करके चले गए, क्योंकि उन्होंने इनकी बात मानी नहीं थी। ये उनको कठपुतली बना करके नचाना चाह रहे थे, अपने हिसाब से पैसे को यूज़ करना चाह रहे थे, उन्होंने नहीं माना। वर्तमान में जो कि उनकी अगर देखा जाए तो रिजर्व बैंक के उसके लायक उनकी क्वालिफिकेशन भी नहीं है कि वो रिजर्व बैंक की जो है ना उस इतने बड़े ओहदे को वो संभाल सकें, उसके लायक उनकी क्वालिफिकेशन भी नहीं है। लेकिन क्योंकि इनको अपने इशारे से चलाना था और उन्होंने वहाँ से भी एक लाख छिहत्तर हज़ार रुपये, छिहत्तर हज़ार करोड़ रुपये निकाल लिए। अब कहाँ गया वो पैसा? क्या देश को जवाब देंगे? देश का इतना टैक्स जा रहा है, सारा जा रहा है, वो पैसा कहाँ जा रहा है? कहीं लग तो है रहा नहीं है, मंदी इतनी आ गई है, बहुत बुरा हाल है, बहुत बुरा हाल है। संवैधानिक संस्थाएं अगर ऐसे ही रहा कोमल, तो ये देश जो है कैसे चलेगा? बहुत गलत दिशा में जाएगा, क्योंकि हर एक संवैधानिक संस्थाओं का पुलिस का अपना रोल होता है। ये पुलिस के रोल को भी ये लोग अपने तरीके से उसको चलवाते हैं, जैसे ये चाहेंगे वैसे करवाते हैं। तो सभी संवैधानिक संस्थाओं को खड़ा होना पड़ेगा और देश की जनता को उनके साथ आना पड़ेगा, ताकि सरकारों का उनके ऊपर कोई नाजायज़ दबाव ना रहे। तभी जाकर के ये देश सही दिशा में जाएगा, वरना बहुत दुखद है। फिर ये सही दिशा में कोई भी संस्थाएं काम सही दिशा में नहीं कर रही हैं आज की तारीख में, तो ये बहुत ही बहुत चिंता का विषय है ये।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारी चैनल से बात करने के लिए। जय हिंद।
जय हिंद।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।